हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ का हिंदी का सेट फाइव करने वाले हैं। इसके पहले भी चार सेट चैनल पे अपलोड है, यदि आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हो। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। बहुत ही छोटा वीडियो लेकर आए हैं आज, तबीयत ठीक नहीं है इसलिए कम से कम दस ही सवाल इसमें हम आप लोगों को करा देंगे। इतना इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से तीन चार सवाल आप लोगों को देखने के लिए जरूर मिल जाएगा। सबसे पहला सवाल देखिए क्या है, लखनवी अंदाज पाठ का लेखक कौन है? तो उसके पाठ का जो लेखक है वो यशपाल है। कौन है? यशपाल है। याद रखिएगा, राइटर लोग का नाम आपको अच्छे से याद करके जाना है। बाल गोविंद भगत पाठ का लेखक कौन है? तो राम वृक्ष बेनीपुरी है, इसको भी याद रखना है आप लोगों को। नवाब साहब ने खीरे के साथ क्या किया था? तो सूंघ कर फेंक दिया था। तो नवाब साहब ने क्या किया था? सूंघ कर उसको क्या किया था? फेंक दिया था, ठीक है। उसके बाद है हमारा रामचरितमानस की रचना किस भाषा में हुई थी? तो अवधी भाषा में हुई थी, इसको भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। फादर की संज्ञा किसे दी गई है? तो सन्यासी को दिया गया है। किसको दिया गया है? सन्यासी को दिया गया है। यहाँ पर हम आपको बता दें कि आप लोगों के लिए मैंने एक जो है क्वेश्चन बैंक तैयार करवाया है, ठीक है। क्वेश्चन बैंक इतना इंपॉर्टेंट है ना, जैसे आपको जैसे आप जिस फॉर्म में देख रहे हो इसी फॉर्म में है, मतलब कि कोई ऑप्शन उसमें नहीं होगा। डायरेक्ट क्वेश्चन है, डायरेक्ट आंसर है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, डायरेक्ट आंसर है, डायरेक्ट क्वेश्चन और डायरेक्ट आंसर। इस तरह से क्वेश्चन बैंक आप लोगों ने तैयार किया है। लगभग 400 question objective Hindi A का, याद रखिए, सुन लीजिएगा ध्यान से, हिंदी ए का आप लोगों का 400 objective क्वेश्चन को तैयार किया गया है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम के लिए। अगर आप लोग इस क्वेश्चन बैंक को लेना चाहते हैं, इस वाले पीडीएफ को लेना चाहते हैं, तो आप दिए गए नंबर पे संपर्क कर सकते हैं हमारे व्हाट्सअप पे। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब ध्यान से कर लेना और WhatsApp group को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। और पीडीएफ के लिए आप रिक्वेस्ट कीजिएगा, आगे का प्रोसेस जो होगा हम आपको बता देंगे, ठीक है, वहीं पर बताएंगे, यहाँ पर कुछ भी नहीं बताएंगे। इंग्लिश का भी मैंने बनाया है इसी प्रकार से क्वेश्चन बैंक, और इंग्लिश के क्वेश्चन बैंक में आपको मिल जाएगा विद ट्रांसलेट, यानी कि क्वेश्चन इंग्लिश में रहेगा, उसका हिंदी ट्रांसलेट रहेगा, फिर आंसर रहेगा, फिर उसका हिंदी ट्रांसलेट रहेगा। इतने अच्छा से आप लोगों के लिए मैंने तैयार कर दिया है। अगर आप लोग लेना चाहते हो तो प्लीज़ विजिट जरूर कीजिए हमारे नंबर पे, हमारे व्हाट्सअप पे आप हमसे संपर्क कर सकते हो। चलिए अगला सवाल देखिए, फादर की संज्ञा किसको दी गई थी? सन्यासी को। फादर कामिल बुल्के का जन्म स्थान कहाँ है? तो रैम्स चैपल में, ठीक है। फादर की मूर्ति कहाँ हुई थी? तो दिल्ली में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? दिल्ली में हुई थी। अगला सवाल है, जॉर्ज पंचम की मूर्ति कहाँ लगाई गई थी? तो इंडिया गेट के सामने लगाई गई थी, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक कहानी यह भी पाठ का लेखक कौन है? तो मन्नू भंडारी। कौन है इसका लेखक? मन्नू भंडारी है। शिव जी का धनुष किसने तोड़ा था? तो श्री राम ने। किसने तोड़ा था? श्री राम ने। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वरना फिर आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा कि आपके लिए कोई वीडियो बना है, ठीक है। इसके बाद हम इंग्लिश का लेकर आएंगे आपके लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, तो प्लीज़ उसको भी आप लोग देखिएगा, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, thank you.